अस्सलामुअलैकुम, welcome to jobsalert.pk YouTube channel. आज मैं आपके लिए जॉब की एक बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर आई हूँ। वापडा में वैकेंसीज अनाउंस हुई हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ इसमें अप्लाई करने का मुकम्मल मेथड शेयर करूंगी। वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। तो चलिए डिटेल की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले आपने गूगल पर सर्च करना है jobsalert.pk। अब आपके सामने इस तरह से ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ आपको गवर्नमेंट एंड प्राइवेट जॉब्स की इंफॉर्मेशन दी जाती है। यहाँ से आपने ऊपर स्क्रॉल करना है तो आपके सामने है online apply matric base WAPDA jobs 2024। इसके सामने अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। देन आपके सामने जॉब की कंप्लीट एडवर्टीजमेंट ओपन हो जाएगी। अवेलेबिलिटी कॉन्ट्रैक्ट एक्सपीरियंस पाँच से दस साल तक होना चाहिए। रीजन पंजाब, एजुकेशन आपकी मैट्रिक होनी चाहिए। यहाँ पर आपको जो सैलरी ऑफर की जाएगी वो चालीस हज़ार से लेके पचास हज़ार तक है। एज आपकी तीस से पैंतालीस साल तक होनी चाहिए। जेंडर मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। Skill level driving, swimming, designation driver. यहाँ से आपने ऊपर स्क्रॉल करना है तो आपके सामने है eligibility criteria for O T S WAPDA jobs. Candidates जो हैं वो क्वालिफाइड हो ड्राइविंग में और इसके अलावा पाकिस्तान Navy स्कूल से फॉर डीप वाटरिंग में, तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस आपके पास पाँच से दस साल तक का होना चाहिए। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। एज आपकी तीस से पैंतालीस साल होनी चाहिए रेलिवेंट पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। Vacant position driver grade one, driver grade two. How to apply for WAPDA jobs 2024। Apply किस तरह करना है, आपने ओ टी एस की official site W W dot O T S dot O R G dot P K पर जाके अप्लाई करना है। वहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, उसको फिल करके। इसके अलावा आपको नीचे भी लिंक दिया गया है, यहाँ क्लिक करके भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ड्यूली फिल्ड एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपने डिपॉजिट स्लिप ऑफ फ़ी जो कि आपने जमा करवानी है किसी भी बैंक से, आपको बैंक के नेम दिए गए हैं, दो सौ रुपया, और copy of C N I C, passport size की फ़ोटो कॉपीज़ और पासपोर्ट साइज़ की पिक्चर्स। इसके अलावा एजुकेशन के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपने जमा करवाने हैं। एड्रेस आपके पास है O T S office number one, Central Avenue, Bahria Town, phase six, Islamabad. इस पर आपने कोरियर के ज़रिए भिजवा देने हैं। इनवेलप के राइट कॉर्नर पर पोस्ट का नेम लिखना है। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 25 अप्रैल है। इनकम्प्लीट एप्लीकेशन और डेट क्लोज़ होने के बाद जो एप्लीकेशन रिसीव होंगी उनको एंटर नहीं किया जाएगा। WAPDA jobs written test syllabus. WAPDA jobs में अप्लाई करने के लिए जो रिटन टेस्ट का सिलेबस है उसमें math, English, science, computer basics, Urdu, general knowledge, इस्लामियात, ये आपके सब्जेक्ट्स हैं। इस इनमें से आपने आपका टेस्ट होगा। Last date to apply 25 April है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिए इस पर क्लिक करना है। अब आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपने अप्लाई फॉर ड्राइवर ग्रेड वन व्यू पर आपने क्लिक करना है। अब आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन फॉर्म हमारे सामने ओपन हो गया है। टेस्ट सिटी यहाँ पर आपने अपनी सिलेक्ट करनी है। डोमिसाइल प्रोविंस जिस बैंक से आपने डिपॉजिट किया है उस उसको आपने यहाँ पर टिक कर देना है। पासपोर्ट साइज की पिक्चर यहाँ पर अटैच करनी है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में name, father name, C N I C, payphone number, age, date of birth, marital status, postal address, mobile number, email और एकेडमिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपने लिख देनी है। डिग्री कौन से कौन से ईयर में हासिल की है वो, इससे पहले आपने जो जॉब की है उसकी यहाँ पर आपने डिटेल्स देनी है, ऑर्गेनाइजेशन का नेम और स्टार्टिंग डेट और एंड डेट यहाँ पर आपने अपने सिग्नेचर और डेट लिख देनी है। ये आपको कंप्लीट एड्रेस दिया गया है और ये आपके पास ऑनलाइन डिपॉजिट स्लिप्स हैं। इनको आपने इस तरह से आपने इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है और जो आपको एड्रेस दिया गया उस पर भिजवा देना है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये अप्लाई करने का तरीका समझ आ गया होगा। मज़ीद इस तरह जॉब से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।